देखिए, बिहार लोकसभा का आगाज हो चुका है और आपको बता दें कि बिहार में पहले चरण का जो चुनाव है वो 19 अप्रैल को होना है। और आपको बता दें कि इसी बीच जब से पवन सिंह ने काराकाट लोकसभा से चुनाव लड़ने का ऐलान किया है, तब से काराकाट लोकसभा जो है वो हॉट सीट बन गई है। पवन सिंह के ऐलान करने से पहले काराकाट लोकसभा सीट की कोई चर्चा नहीं थी, लेकिन जब से पावर स्टार ने इस बात का ऐलान किया है कि वो काराकाट लोकसभा से निर्दलीय चुनाव लड़ेंगे, तब से काराकाट हॉट सीट बन गई है और इस सीट की चर्चा इन दिनों बिहार की राजनीति में खूब चल रही है। आपको बता दें कि पवन सिंह को लेकर तमाम तरीके की खबरें चली हैं। जब से पवन सिंह ने एक्स हैंडल पर यह ट्वीट करके बताया है कि वो चुनाव तो लड़ेंगे लेकिन निर्दलीय लड़ेंगे, वो भी काराकाट सीट से। आपको बता दें कि पवन सिंह को लेकर तमाम तरीके के कयास लगाए गए। कुछ लोगों ने कहा कि पवन सिंह को जानबूझकर बीजेपी उपेंद्र कुशवाहा का चेहरा हटाने के लिए उनको उतार रही है। वहीं कुछ लोगों ने यह भी कहा कि हो सकता है पवन सिंह को मायावती का साथ मिल सकता है और पवन सिंह मायावती के सपोर्ट से बिहार के काराकाट लोकसभा सीट से चुनाव लड़ेंगे। वहीं कुछ लोगों का सवाल ये भी था कि पवन सिंह आरा के रहने वाले हैं, तो उन्होंने आरा अपना गृह जिला क्यों छोड़ दिया? उन्होंने अगर निर्दलीय ही चुनाव लड़ना था तो वो आरा लोकसभा से चुनाव लड़ सकते थे। आरा से सटा बक्सर है, वो बक्सर से अपना किस्मत आजमा सकते थे। आसनसोल से टिकट वापस कर दिए। आखिर पवन सिंह के मन में चल क्या रहा था? क्या सोचकर पवन सिंह ने काराकाट से चुनाव लड़ने का विचार बनाया? और इन्हीं सारे सवालों को लेकर पवन सिंह के एक बेहद करीबी मित्र हैं संतोष सिंह। जो लोग पवन सिंह को ज्यादा फॉलो करते हैं, पवन को करीब से जानते हैं, पवन की टीम के लोगों पर नजर रखते हैं, उनको पता है कि संतोष सिंह कौन है। और जो लोग नहीं जानते उनको बता दें कि संतोष सिंह एक पॉलिटिशियन है, वो पवन सिंह के बेहद करीबी हैं। पवन सिंह के साथ वो अक्सर नजर आते हैं और इन दिनों वो पवन सिंह को लेकर खूब चर्चे में हैं। पवन की बात रख रहे हैं लोगों तक, मीडिया में पवन के आ, पवन की जगह वही बाइट दे रहे हैं। और आपको बता दें कि जब संतोष सिंह से काराकाट लोकसभा के भ्रमण के दौरान एक पत्रकार से उनकी मुलाकात हुई और जब उनसे बातचीत हुई और ये पूछा गया कि आखिर पवन सिंह ने निर्दलीय चुनाव लड़ने का विचार क्यों बनाया और क्या पवन सिंह को किसी राजनीतिक पार्टी का सपोर्ट अभी भी मिल सकता है, क्योंकि पवन सिंह ने जो ट्वीट किया था उसमें उन्होंने इस बात की जिक्र नहीं की थी कि वो निर्दलीय चुनाव लड़ेंगे। ऐसे में लोगों को ये डाउट है कि अभी भी पवन सिंह को किसी राजनीतिक पार्टी का सपोर्ट मिल सकता है। लेकिन आपको बता दें कि संतोष सिंह जो है वो अपने इंटरव्यू में साफ-साफ इस बात को क्लियर कर दिए हैं कि पवन सिंह बिहार के बेटे हैं और उनको किसी राजनीतिक पार्टी की सपोर्ट की जरूरत नहीं है। वो निर्दलीय चुनाव लड़ना चाहते हैं, निर्दलीय जीत पाना चाहते हैं और वो निर्दलीय ही बिहार की सेवा करना चाहते हैं। यानी एक बात तो साफ रूप से क्लियर है कि जो राजनीतिक पार्टियों की सपोर्ट की बात है वो कहीं ना कहीं अफवाह है और ये बात खुद संतोष सिंह ने कही है। संतोष सिंह ने कहा कि ये बात अपने दिमाग से निकाल दीजिए कि पवन सिंह को किसी राजनीतिक पार्टी का सपोर्ट मिलेगा, वो निर्दलीय ही चुनाव लड़ेंगे और निर्दलीय ही उनकी जीत भी होगी।
इसके अलावा एक मुख्य सवाल जो कहीं ना कहीं सबके मन में था कि पवन सिंह ने आरा से चुनाव लड़ने का विचार क्यों नहीं बनाया? जब उनको निर्दलीय ही लड़ना था तो वो आरा लोकसभा सीट से भी अपनी उम्मीदवारी पेश कर सकते थे। तो आपको बता दें कि संतोष सिंह ने इस सवाल के जवाब में कहा कि देखिए, आरा में जितना विकास होना था वो काम भर विकास वहां हो चुका है। आरा में अब कुछ भी ऐसा नहीं बचा जिसका, जिसको विकसित करने की जरूरत है, चाहे वो अस्पताल की बात हो, शिक्षा की बात हो, रोड की बात हो, रोजगार की बात हो, मतलब हर तरीके से बिहार जो है वो परिपूर्ण है। बात काराकाट की की जाए, संतोष सिंह के अनुसार पंद्रह साल तक वहां पे जो भी प्रत्याशी जीत कर आए उन्होंने सिर्फ पार्टी बदली है, ना काराकाट का विकास हुआ है और ना ही काराकाट के जो लोग हैं वो अब तक के प्रत्याशियों से संतुष्ट हुए हैं। ऐसे में पवन सिंह को लगा कि काराकाट सबसे पिछड़ा जगह है, इसी इस लोकसभा सीट से चुनाव लड़ना चाहिए और इस क्षेत्र का विकास करना चाहिए। आपको बता दें कि जब उनसे सवाल किया गया कि पवन सिंह जीतने के बाद क्या कुछ विकास करेंगे, तो संतोष सिंह ने कहा कि काराकाट की जो भी समस्या होगी, यहाँ की जनता की जो भी मुद्दे होंगे, पवन सिंह जीतने के बाद उस पर काम करेंगे। इसके अलावा फिल्म इंडस्ट्री से भी जुड़ा जो कुछ भी पवन सिंह वहां कर सकते हैं ताकि भोजपुरी फिल्मों की शूटिंग करने के लिए यूपी ना जाना पड़े, बल्कि बिहार के लोग काराकाट में भी आकर फिल्मों और गानों की शूटिंग कर सके। इसके अलावा आपको बता दें कि संतोष सिंह ने कहा कि देखिए, पवन सिंह इतना बड़ा नाम है, वो इतने बड़े चेहरे हैं कि जब तक पवन सिंह ने काराकाट से चुनाव लड़ने का ऐलान नहीं किया था तब तक काराकाट को कोई जानता भी नहीं था, लोगों की जुबान पर भी इस सीट का नाम नहीं था। लेकिन पवन सिंह इतने बड़े नाम हैं, इतने बड़े चेहरे हैं, इतने बड़े हस्ती हैं कि जैसे ही उन्होंने काराकाट लोकसभा सीट से चुनाव लड़ने का विचार बनाया तब से ही काराकाट हॉट सीट बन गया है। और जिसको देखिए वही इस सवाल करने में लगा है कि पवन सिंह ने काराकाट से चुनाव लड़ने का विचार क्यों बनाया। संतोष सिंह कह रहे हैं कि ये सवाल तो होना ही नहीं चाहिए, इसका कोई कारण ही नहीं हो सकता। पवन सिंह का मन है, वो बिहार के बेटे हैं, वो चाहते हैं कि उन, उनके हाथ से बिहार का कल्याण हो। ऐसे में अगर काराकाट की जनता पवन सिंह को मौका देती है तो आने वाले पांच समय में पवन सिंह काराकाट की दशा और दिशा बदल कर रख देंगे। बाकी आपको क्या लगता है अपनी राय बताइएगा। वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। धन्यवाद।